रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी ने एनटीपीसी भर्ती सीबीटी वन का परीक्षा के रिजल्ट तो जारी कर दिए, जिसमें लगभग 1.2 करोड़ उम्मीदवार शामिल हुए थे। इसका रिजल्ट बोर्ड के रीजनल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, लेकिन यह जारी होते ही RRB NTPC scam hashtag के साथ ट्वीट कर रहा है। रिजल्टों ने जो रिजल्ट निकला हुआ है उसमें छात्र इस रिजल्ट से काफ़ी नाखुश हैं। छात्रों का कहना है कि जैसे पैंतीस हज़ार रिक्तियों पद मांगे गए थे, पहले चरण की परीक्षा के बाद लगभग आठ लाख उम्मीदवारों को शॉर्ट लिस्ट किया जाना था। खाली पदों के अनुसार लगभग सात से आठ गुना कैंडिडेट क्वालिफाई होने थे, लेकिन रिजल्ट में क्वालिफाई हुए उम्मीदवार की संख्या लगभग तीन से चार गुनी है, क्योंकि कई एक ही उम्मीदवार को कई पदों के लिए क्वालिफाई कर दिया गया है, जिससे परीक्षा का कटाफ जो है काफ़ी हाई चला गया है। बट और स्टूडेंट ये भी कह रहे हैं कि जैसे आईबीपीएस और एसएससी इनसे भी ज़्यादा कटाफ जो है इसका हाई गया है। और उसके बाद बोर्ड ने क्या जवाब दिया है? बोर्ड का कहना है कि आरआरबी बोर्ड बोर्ड का कहना है कि इसका कटाफ जो है हाई नहीं गया है। जितने भी पद हैं, जिस भी प्रकार के पद हैं, उन्हीं के अनुसार बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है। बोर्ड ने अपना जवाब दिया है कि उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्टिंग तय नियमानुसार ही हुई है। बोर्ड ने किन आधारों पर चयन किया है, जैसे पैरा तेरह दशमलव दो के अनुसार उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्ट प्रत्येक स्तर के लिए अलग अलग विकल्पों और उनकी शैक्षिक योग्यता के आधार पर की गई है। इसके चलते प्रत्येक स्तर के दूसरे चरण के सी बी टी टू के लिए उम्मीदवारों को प्रत्येक रीजनल आरआरबी की रिक्तियों के 20 गुना अनुपात में शॉर्ट लिस्ट किया गया है, यह बोर्ड का कहना है। यदि कई उम्मीदवारों ने समान कट ऑफ स्कोर किया है, ये बात ध्यान देने वाली बात यह कि अगर समान कट ऑफ है छात्रों का, समान का कट ऑफ है छात्रों का, तो उनको भी शॉर्ट लिस्ट किया गया है। उसके बाद फिर बोर्ड कह रहा है कि दूसरे चरण में प्राप्त योग्यता के आधार पर उम्मीदवारों को तीसरे चरण की परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। मतलब सी बी टू के बाद फिर से एक शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा बच्चों को अगले चरण के लिए। और फाइनल रिजल्ट में पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी अधिसूचित रिक्तियों की मेरिट लिस्ट होगी और किसी भी उम्मीदवार को एक से अधिक पदों पर नियुक्त नहीं किया जाएगा। मतलब अभी जो भी छात्र एक से दो पदों के लिए क्वालिफाई कर दिए गए हैं, लेकिन बाद में उनको हटा दिया जाएगा। इस प्रकार से तो देखिए बहुत से बच्चों का जो है इसमें से छँट जाएंगे, क्योंकि बहुत से बच्चे अस्सी नंबर सत्तर नंबर लेके आए हैं और वह सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं।
इसीलिए इनको एक ही बच्चे को एक ही पद के लिए क्वालिफाई करना था। यह बहुत गलत हुआ है। ऐसा जो है इनको दोबारा से रिज़ल्ट जारी करना चाहिए।